नमस्कार, कुमार एस्ट्रो साइंस में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे 26 अगस्त 2021 से लेकर 21 सितंबर 2021 तक budhgrah का मेष से लेकर के मीन लगन तक की राशियों में जब कन्या राशि में वे अपनी स्वयं राशि में और उच्च के होकर के गोचर करेंगे तो उनका क्या रिजल्ट प्राप्त होगा। और सबसे पहले budhgrah की नेचर के विषय में जान लेते हैं। budhgrah क्या है, उनका स्वभाव क्या है, किस प्रकार का रिजल्ट देते हैं। तो budhgrah के विषय में जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, budhgrah इंटेलिजेंस, वाणी, बिजनेस, सॉफ्टवेयर, एडवांटेज, इन सब चीज़ों के कारक हैं। budhgrah के माध्यम से ही व्यक्ति को अच्छे विचार आते हैं और वह अपना कम्युनिकेशन सिस्टम अच्छा कर पाता है। budhgrah को धन से भी जोड़कर देखा जाता है। धन और धन से संबंधित जो कार्य होते हैं, बैंक के अंदर या किसी भी ऑफिस के अंदर जो धन का लेखा जोखा रखना, वह सब budhgrah के अंडर में आता है। budhgrah एक विद्या बुद्धि का कारक भी है, विद्या बुद्धि देने का कार्य भी करता है। इसके साथ साथ अब बात करते हैं मेष से लेकर के मीन लगन तक के जातकों के लिए जातकों के लिए budhgrah क्या रिजल्ट देंगे। सबसे पहले बात करते हैं मेष लगन वालों के लिए। मेष लगन वालों के लिए इनके सिक्स हाउस से budhgrah गोचर करेंगे। budhgrah इनके थर्ड और सिक्स हाउस के लॉर्ड होकर के इनके सिक्स हाउस से गोचर करेंगे, जो कि इस समय में इन्हें मार्केटिंग अधिकारियों से लाभ प्रदान कराना, इसके साथ साथ इस समय में इन्हें कोई स्मॉल ट्रैवलिंग के माध्यम से लाभ प्रदान करना, पड़ोस इत्यादि में अपना कोई लाभ प्रदान कराना, नेम फेम प्रदान करना। इसके साथ साथ सिक्स हाउस में जब budhgrah जब तक रहेंगे तब तक यहाँ पर इन्हें इनके शत्रुओं से किसी प्रकार की भी चिंता ही नहीं सताएगी। इस समय में इनके शत्रु इनके वाणी द्वारा, इनके वाणी के प्रभाव से ही दूर रहेंगे। इस समय में मेष लगन वाले यदि किसी लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इस समय में वे लोन भी प्राप्त कर पाएंगे। इस समय में उन्हें धन की प्राप्ति भी होती रहेगी। इसके साथ साथ यदि मेष लगन वालों को पिछले समय से कोई रोग हो रहा था तो वह रोग इस समय उनका समाप्त हो जाएगा, रोग में उनके सुधार होगा और उन्हें लाभ प्राप्त होगा। इसके बाद बात करते हैं वृषभ लगन वालों के लिए। वृषभ लगन के लिए budhgrah इनके सेकंड और फिफ्थ हाउस के लॉर्ड होकर इनके फिफ्थ हाउस में गोचर करेंगे। तो इस समय में इन्हें, अगर ये वृषभ लगन वाले इस समय स्टूड-, कोई स्टूडेंट हैं तो इस समय में वे अपने एजुकेशन के कार्य में बहुत अच्छा कर पाएंगे। इस समय में इनका जो माइंड है वह बहुत ही अधिक एजुकेशन के लिए एक्टिव रहेगा और वे सभी प्रकार की एजुकेशन प्राप्त कर पाएंगे। इस समय में जो वृषभ लगन वाले हैं वे किसी सॉफ्टवेयर इत्यादि का निर्माण अगर करते हैं, सॉफ्टवेयर आदि से रिलेटेड कोई एजुकेशन प्राप्त कर रहे हैं या प्राप्त करना चाहते हैं या उसके लिए कोई एंट्रेंस वगैरह देना चाहते हैं तो इस समय में वे बहुत अच्छा कर पाएंगे, इसका उन्हें एडवांटेज प्राप्त होगा। वृषभ लगन वालों के लिए, वृषभ लगन वालों को budh grah की वजह से, budh grah के माध्यम से उनकी फैमिली और इनके कम्युनिकेशन सिस्टम और इनके धन के विषय में शुभ समाचार प्राप्त होंगे जो समय समय पर इन्हें प्राप्त होते रहेंगे। वृषभ लगन का, वृषभ लगन जिन जातकों का है, यदि इस समय में वे संतान के लिए कंसीव करना चाहते हैं, चिल्ड्रन के लिए कंसीव करना चाहते हैं, तो ये समय उनके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। इस समय में वे अपनी संतान के लिए कंसीव कर पाएंगे और उनके लिए लाभदायक रहेगा। और जो वृषभ लगन वाले हैं इस समय अगर वे देखें तो उन्हें उनकी संतान के माध्यम से नेम फेम प्राप्ति के अवसर प्राप्त होंगे। समय समय पर उन्हें हो सकता है कि धन की भी प्राप्ति हो। तो ये था वृषभ लगन वालों के लिए। अब बात करते हैं मिथुन लगन वालों के लिए। मिथुन लगन के जो जातक हैं उनके लिए budh grah उनके फर्स्ट और फोर्थ हाउस के लॉर्ड होकर के उनके फोर्थ हाउस में गोचर करेंगे। तो मिथुन लगन वाले जो हैं उनके उनके लिए सबसे पहला ये समय तो ये रहेगा कि इस समय में जो मिथुन लगन वाले हैं वे अपनी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के ऊपर कार्य करेंगे। वे अपने ऊपर कार्य करेंगे, अपने ड्रेसिंग सेंस के ऊपर कार्य करेंगे, अपने आने वाले भविष्य में क्या योजना बनानी चाहिए उसके विषय में ये कार्यरत रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे। दूसरा, इनका जो फोर्थ हाउस है इस समय में ये इनका अपनी माता के साथ लगाव होना, अपनी माता से किसी प्रकार की मुलाकात होना, माता के स्वास्थ्य भी इस समय में मिथुन लगन वालों का अच्छा रहेगा और इस समय में मिथुन लगन वालों को अपने घर का अच्छा लाभ प्राप्त हो पाएगा। इसके साथ साथ मिथुन लगन वालों को अपने कार्य व्यवसाय से भी लाभ प्राप्त होगा। हो सकता है मिथुन लगन वाले इस समय अपने कार्य व्यवसाय में किसी सॉफ्टवेयर इत्यादि को ऐड करके उसके माध्यम से लाभ प्राप्त कर पाए, ये सब उनके लिए बेनिफिट रहेगा, बेनिफिशियल रहेगा। इसके बाद बात करते हैं कर्क लगन वालों की। कर्क लगन वालों के थर्ड हाउस में budh grah गोचर करेंगे। budh grah इनके कर्क लगन वालों के ट्वेल्थ और थर्ड हाउस के ट्वेल्थ और थर्ड हाउस के planet होकर के इनके थर्ड हाउस से गोचर करेंगे। इस समय में ये जो समय रहेगा इनके लिए छोटी यात्रा करने का, मार्केटिंग आदि के कार्यों से लाभ प्रदान प्राप्त करने का और उसके साथ साथ अपने पिछले जन्म में जो कुछ इनके कार्य किए थे उसका भी जिसे कहते हैं प्रायश्चित करने के लिए ये थोड़ा बहुत धार्मिक बुद्धि वाले हो जाएंगे। इन्हें इनके अंदर थोड़ा धार्मिक बुद्धि का विकास होगा, जिसके माध्यम से ये अपने पुराने वाले जो पिछले जन्म के जो पाप पुण्य होते हैं, पिछले प्रारब्ध के जो कर्म होते हैं, उन्हें आसानी से काट पाएंगे। इसके साथ साथ इस समय में कर्क लगन वालों को जो भी ये इस समय में जो दान पुण्य इत्यादि करेंगे उसका इन्हें बेनिफिट प्राप्त होगा, वह इनके भगवान के घर पे जमा होता रहेगा। इस समय में ये स्वस्थ रहेंगे। इस समय में इन्हें किसी प्रकार का कोई बड़ा रोग होने की कोई संभावना नहीं है और इनके लिए लाभदायक रहेगा। इसके बाद बात करते हैं सिंह लगन वालों की। सिंह लगन वालों के सेकंड हाउस में budhgrah गोचर करेंगे कन्या राशि में और इनके सिंह लगन वालों के लिए budhgrah इनके इलेवेंथ और सेकंड हाउस के लॉर्ड होकर के गोचर करेंगे। तो इस समय में सिंह लगन वालों को धन का लाभ होना, इसके साथ साथ धन की सेविंग कर पाना, इसका लाभ प्राप्त होगा। और इस समय में सिंह लगन वाले कोई प्रॉपर्टी आदि का कार्य, नेम फेम प्राप्त करने का कार्य भी कर सकते हैं। इस समय में इनके परिवार के साथ इनके संबंध बहुत अच्छे रहेंगे, इनका कम्युनिकेशन सिस्टम बहुत अच्छा रहेगा। इस समय में ये अपने सभी कार्यों को सुचारू रूप से कर पाएंगे और सभी प्रकार का इन्हें लाभ प्राप्त होगा। इसके बाद बात करते हैं कन्या लगन वालों की। कन्या लगन वालों के लगन में budhgrah गोचर करेंगे और budhgrah इनके टेंथ और सिक्स फर्स्ट हाउस के लॉर्ड होकर के फर्स्ट हाउस से गोचर करेंगे। यह समय कन्या लगन वालों के लिए बहुत ही लाभदायक रहेगा। इस समय में कन्या लगन वाले अपने कार्य व्यवसाय में तरक्की कर पाएंगे। यदि वे कोई जॉब करते हैं या बिजनेस करते हैं, इस समय में वे हो सकता है अपने व्यापार को आउट ऑफ इंडिया ले जाने का कार्य करें या किसी सॉफ्टवेयर या गैजेट की मदद से अपने व्यापार व्यवसाय को बढ़ाने का कार्य करें, जिसके माध्यम से उन्हें लाभ प्राप्त हो। इसके साथ साथ कन्या लगन वालों को इस समय में ये सभी प्रकार के सुख प्रदान करेगा, घर का इन्हें सुख प्राप्त होगा। इस समय में थोड़े समय ये अपने घर पर रेस्ट भी कर सकते हैं, एंजॉयमेंट के पल इन्हें प्राप्त होंगे, इनके लिए ये लाभदायक रहेगा। इसके बाद बात कर लेते हैं तुला लगन वालों की। तुला लगन वालों के लिए budhgrah इनके भाग्य के कारक होकर, भाग्य और खर्चे के कारक होकर के ट्वेल्थ और नाइन्थ और ट्वेल्थ हाउस के कारक होकर के इनके ट्वेल्थ हाउस से गोचर करेंगे। इस समय में जो budhgrah हैं इन्हें तुला लगन वालों को इनके भाग्य के माध्यम से फॉरेन लैंड पर भेजने का कार्य भी कर सकते हैं। अगर तुला लगन वालों ने पिछले समय में किसी अब्रोड जाने का कोई अब्रोड जाने के लिए कोई प्लानिंग की है या कोई इन्होंने वीज़ा वगैरह के लिए अप्लाई किया है, तो इस समय में इन्हें इनके वीज़ा का लाभ प्राप्त हो सकता है। इस समय में तुला लगन वालों को budhgrah के माध्यम से सभी प्रकार का भाग्य का सपोर्ट प्राप्त होगा और इसके साथ साथ इस समय में ये अपने सभी कार्यों को सुचारू रूप से कर पाएंगे। देखिए, परंतु एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, इस समय में budhgrah थोड़ा सा इनका खर्चा बढ़ा सकते हैं, थोड़ा सा खर्चा बढ़ने के चांसेस होते हैं तुला लगन वालों के लिए, परंतु खर्चा आमदनी से कम ही रहेगा, ज़्यादा नहीं होगा, इसलिए लाभदायक रहेगा। इसके बाद बात करते हैं वृश्चिक लगन वालों की। वृश्चिक लगन वालों के लिए budhgrah जो है इनके एट्थ और इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के इलेवेंथ हाउस से गोचर करेंगे। इस समय में वृश्चिक लगन वालों को कहीं ना कहीं से किसी प्रकार से नेम फेम की प्राप्ति हो जाना या किसी प्रॉपर्टी का लाभ प्राप्त हो पाना, ये सब चीज़ें इनके साथ घटित होंगी। और इस समय में हो सकता है ये अपनी सेविंग में कोई चेंजेस करें, इन्वेस्टमेंट में कोई चेंजिंग करें, या इस समय में ये कोई ऐसा कार्य जैसे स्टॉक मार्केट इत्यादि में अपने धन को इन्वेस्ट कर करके आने वाले समय के लिए लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं, किसी सॉफ्टवेयर आदि से रिलेटेड कार्य करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। वृश्चिक लगन वालों को हो सकता है इस समय में इनके ससुराल पक्ष के माध्यम से किसी प्रॉपर्टी का लाभ प्राप्त हो जाए, या हो सकता है इस समय में ये इन्हें इनके पिता के माध्यम से कोई प्रॉपर्टी या कोई धन इत्यादि प्राप्त करने का लाभ प्राप्त हो, तो इनके लिए लाभदायक रहेगा। इसके बाद बात करते हैं धनु लगन वालों की। धनु लगन वालों के लिए budhgrah उनके सेवेंथ और टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के इनके टेंथ हाउस में गोचर करेंगे। budhgrah का यहाँ पर होना बहुत ही अच्छा माना गया है। धनु लगन वाले यदि कोई व्यापार करते हैं, बिजनेस करते हैं, तो इस समय में उनका व्यापार बिजनेस बहुत तेज़ी से दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेगा। इस समय में budhgrah की जो यहाँ पर पोजीशन है यह उनके स्पाउस और पार्टनर के माध्यम से उनके बिजनेस को बहुत तेज़ी से ग्रो कराएगी और उनकी एडवाइस अगर धनु लगन वाले अपने धनु लगन वाले इस समय में अपने स्पाउस और अपने पार्टनर की एडवाइस लेकर के अपने व्यापार बिजनेस को बढ़ाने का कार्य करते हैं तो यह समय उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और इस समय में यदि वे किसी सॉफ्टवेयर आदि से जुड़ करके किसी टेक्निकल कार्य को करते हैं तो उसके माध्यम से भी इन्हें लाभ प्राप्त होगा। इसके बाद बात करते हैं मकर लगन वालों की। मकर लगन वालों के लिए budhgrah इनके सिक्स और नाइन्थ हाउस के लॉर्ड होकर के इनके नाइन्थ हाउस में गोचर करेंगे। budhgrah का यहाँ पर होना मकर लगन वालों के लिए इनके भाग्य को हमेशा हर हर दिन और हर रात सपोर्ट करता रहेगा। इस समय में मकर लगन वालों को इनके भाग्य के सहारे से सभी चीज़ों की प्राप्ति हो जाएगी। इस समय में मकर लगन वालों के लिए मकर इस समय में मकर लगन वालों के लिए यहाँ पर एक लंबी दूरी की यात्रा देखी जाती है कि इस समय में मकर लगन वाले हो सकता है किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाएं, किसी धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं, लॉन्ग ट्रैवलिंग पर जा सकते हैं, इस समय में मकर लगन वाले कोई हायर एजुकेशन के लिए भी आउट ऑफ इंडिया या आउट ऑफ कंट्री जा सकते हैं, उनके लिए लाभदायक रहेगा। इस समय में जो मकर लगन वाले हैं, इनके जो शत्रु हैं वे शांत रहेंगे, शत्रु किसी प्रकार की कोई भी पीड़ा नहीं पहुंचा पाएंगे। यदि उनका कोई रोग है तो वह रोग भी शांत रहेगा, इनके लिए लाभदायक रहेगा। इसके बाद बात करते हैं कुंभ लगन वालों के लिए। कुंभ लगन वालों के लिए budhgrah इनके ए, इनके फिफ्थ और इनके एट्थ हाउस के लॉर्ड होकर के इनके एट्थ हाउस में प्लेस्ड हैं, प्लेस्ड गोचर करेंगे। तो कुंभ लगन वालों के लिए इस समय इस समय इनके स्पाउस के परिवार वालों के माध्यम से और इनके फादर के माध्यम से इन्हें किसी धन की प्राप्ति के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। इस समय में जो कुंभ लगन वाले हैं, इन व्यक्तियों को वारसे का लाभ प्राप्त होना और इसके साथ साथ अपने चिल्ड्रंस के माध्यम से नेम फेम की प्राप्ति हो पाना संभव रहेगा। इस समय में जो ये कुंभ लगन वाले जो जातक हैं, इस समय में यदि कोई एजुकेशन के लिए आउट ऑफ इंडिया जाना चाहते हैं तो उसके लिए मैं अभी रोकूंगा कि आउट ऑफ इंडिया ना जाएं, बट अगर वे कोई एजुकेशन के लिए थोड़ी दूरी पर जाना चाहते हैं तो एजुकेशन के लिए जा सकते हैं, उनके लिए लाभदायक रहेगा। इसके बाद बात करते हैं मीन लगन वालों की। मीन लगन के जो जातक हैं उनके लिए budhgrah उनके टेंथ, वो फोर्थ और सिक्स हाउस के फोर्थ और सेवेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के इनके सेवेंथ हाउस से गोचर करेंगे। तो इस समय में budhgrah का सेवेंथ हाउस से कन्या राशि में और इसके साथ साथ उच्च राशि में होकर के गोचर करना मीन लगन वालों को किसी न किसी प्रकार से घर का सुख, एक अच्छे घर का सुख प्रदान कर सकते हैं। इस समय में मीन लगन वालों का अपनी माता के प्रति लगाव बढ़ जाएगा और उनका उनसे मिलना भी हो सकता है। हो सकता है मीन लगन वाले इस समय अपनी माता से मिलने जाएं और किसी प्रकार की कोई हेल्प उनसे प्राप्त करें। और इसके साथ साथ जो मीन लगन वाले जातक हैं, इस समय में उनकी स्पाउस का जो व्यवहार रहेगा, उनकी वाणी, उनकी कम्युनिकेशन करने का जो तरीका रहेगा वह बहुत ही अच्छा रहेगा। बहुत ही अच्छा और बहुत ही सुंदर तरीके से वे बात करके अपने स्पाउस के साथ अंडरस्टैंडिंग बना पाएंगे। इसके साथ साथ जो मीन लगन वाले जातक हैं, यदि वे किसी बिजनेस या व्यापार को करते हैं, इस समय में उनके स्पाउस और उनके पार्टनर के माध्यम से बताई हुई एडवाइस का वे लाभ उठा पाएंगे और उसके माध्यम से लाभ प्राप्त करेंगे। मीन लगन वाले जातक यदि इस समय में किसी Vastu कंसल्टेंट के द्वारा अपने घर को दिखाना चाहते हैं या घर का रेनोवेशन कराना चाहते हैं तो इस समय में उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा, इसका वे लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जब तक budhgrah यहाँ मीन लगन वालों के लिए सेवेंथ हाउस में है तब तक इन्हें अपने पार्टनर के साथ अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी रहेगी और उनके उन्हें अपने पार्टनर की अंडरस्टैंडिंग एडवाइस का बेनिफिट प्राप्त होता रहेगा। तो इस समय में मीन लगन वालों को अपने पार्टनर और अपने स्पाउस की बात मान करके कार्य करने से लाभ प्राप्त होगा और इसके माध्यम से वे लाभ भी प्राप्त कर पाएंगे।
तो ये था ओवरऑल मेष से लेकर के मीन लगन के जातकों के लिए budhgrah का अपनी स्वयं राशि कन्या राशि में उच्च राशि में होकर के गोचर का प्रभाव। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और यदि इस वीडियो के बारे में आपका आपके पास कुछ सुझाव है तो आप अपना सुझाव मुझे कमेंट के माध्यम से भेज सकते हैं। और मेरे इस वीडियो को प्रेमपूर्वक देखने के लिए, मेरे चैनल पर प्रेमपूर्वक बने रहने के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।